हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही खास और प्यारा मेकअप लुक, जो खास तौर पर रक्षाबंधन के लिए है। इस लुक को पाने के लिए हम pounds BB cream का इस्तेमाल करेंगे, जो आपकी त्वचा को नेचुरल और खूबसूरत बनाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब लगाएँगे सेटाफिल का मॉइस्चराइज़र। सबसे पहले स्किन को क्लीन कर लेना, उसके बाद मॉइस्चराइज़र लगाना है। मॉइस्चराइज़र हम स्किन को हाइड्रेट करने के लिए लगाते हैं। मॉइस्चराइज़र के बाद आप लंबे समय तक मेकअप चलाना है तो आप प्राइमर का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने नहीं किया है, मैंने सिर्फ मॉइस्चराइज़र लगाया है, उसके बाद मैं क्रीम लगाऊँगी। तो मॉइस्चराइज़र आप पहले लगाओ, उसके बाद आप चाहो तो प्राइमर लगा सकते हो। अब मैं pounds की BB cream यूज़ करूँगी। मैंने पूरे फेस पे इसको अप्लाई किया है अच्छे से डॉट डॉट में। उसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर से इसको ब्लेंड कर देंगे अच्छे से। आप फिंगर से भी लगा सकते हो, अगर आप फिंगर से नहीं लगाना चाहते हो तो आप ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ कर सकते हो। अब मैं पूरा फेस पे ब्लेंड कर दूंगी अच्छे से। तो आप भी ऐसे कर सकते हो, अगर आपके पास ब्यूटी ब्लेंडर नहीं है तो आप फिंगर से भी अप्लाई कर सकते हो क्रीम को। क्रीम को हम अपने कानों तक और गले तक लगाएंगे पूरा अच्छे से फेस पे। जितना अच्छा ब्लेंड होगा उतनी ही अच्छी फिनिशिंग आएगी। तो जितना अच्छा हमारा बेस तैयार होता है उतना ही अच्छा मेकअप लगता है। तो उसी हिसाब से अच्छे से ब्लेंड करेंगे, जितना अच्छा ब्लेंड होगा उतना ही अच्छा मेकअप लगेगा। तो आप देख सकते हो क्रीम ब्लेंड हो चुकी है, जो थोड़ी बहुत रह गई है वो अभी हम आपको दिखाते हैं पूरा ब्लेंड करके कैसा होता है। कोई भी मैंने बेस क्रीम पहले नहीं लगाई है, आपको दिखाया मैंने। नॉर्मल सा मैंने मॉइस्चराइज़र लगा लिया, उसके बाद सीधे क्रीम लगाई है। तो मैंने कोई भी कलर करेक्टर या ऐसा कुछ भी नहीं यूज़ किया है, मैंने नॉर्मल सा ही किया है। तो आप भी ऐसे कर सकते हो, अगर आप ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं यूज़ करना चाहते हो तो आप नॉर्मल सा बेस तैयार कर सकते हो ऐसे ही। तो आप देख सकते हो क्रीम पूरी ब्लेंड हो चुकी है अच्छे से फेस पे। तो कैसा फिनिश आया है आपको बिल्कुल नॉर्मल लग रहा होगा, लेकिन जब आप फाइनल लुक देखेंगे, आपने स्टार्टिंग में देख ही लिया होगा कैसा था, लेकिन आप फाइनल में देखेंगे कैसा मैंने किया है। तो आप भी ऐसे कर सकते हो, नेचुरल और लाइट बेस बन के तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा लाइट बेस तैयार हो गया है। अब हम लगाएंगे कंसीलर। कंसीलर मैंने हल्का सा यूज़ किया है क्योंकि मेरे हल्के से डार्क सर्कल हैं, तो इसकी वजह से मैंने यूज़ किया है। तो आप देख सकते हो मैंने कितनी क्वांटिटी में लिया है, बहुत हल्का यूज़ किया है। आप भी ऐसे यूज़ कर सकते हो अगर आपको ज़रूरत है, वरना आप कोई ज़रूरत नहीं है, मत यूज़ करिएगा। मैंने हल्का सा यूज़ किया है क्योंकि मुझे लग रहा था कि यूज़ करना चाहिए, तो इसीलिए मैंने यूज़ किया है। आप भी ऐसे कर सकते हो। कंसीलर को डैप डैप हल्के हाथों से ब्लेंड कर देंगे अच्छे से। मैंने नोज़ पे भी हल्का लगाया है तो नोज़ पे भी अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। आंखों के नीचे लगाया है तो उसको भी ब्लेंड कर रही हूँ। आप हल्के हाथों से करें, इसको ज़्यादा ड्रैग ना करें, मतलब खींचे नहीं। अगर खींचेंगे इसको ज़्यादा दबा के तो ये प्रोडक्ट हट जाएगा नीचे का जो भी लगा होगा। तो आप ऐसे हल्के हल्के हाथों से डैप डैप करके आप कर सकते हो।
तो अब देख सकते हो आँखों के नीचे ब्लेंड हो चुका है अच्छे से प्रोडक्ट जो भी हमने लगाया है। अब थोड़ा सा कंसीलर मैंने आँखों पे भी अप्लाई किया है, आँखों पे अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। आँखों पे इसलिए लगाया है क्योंकि जो हम आई शेडो वगैरह लगाएँगे थोड़ा अच्छा दिखे, इसलिए लगाया है। तो आँखों पे भी हमारे डार्क सर्कल होते हैं, जो ब्लैकनेस होती है तो हाइड कर देता है कंसीलर, तो इसलिए भी आप लगा सकते हो, अगर आपको ज़रूरत है तो आप लगा सकते हो। और मैंने पहले गले में नहीं लगाई थी क्रीम, तो मैंने अब लगाई है। क्रीम को भी अच्छे से आप गले तक लगाओ और कानों तक, जिसमें आपका फेस इक्वल लगे, गले तक अच्छे से लग जाएगी तो पूरा फेस बराबर दिखेगा जो भी प्रोडक्ट होगा हमारा। तो आप गले तक ज़रूर लगाएं। आप लोग गले में नहीं लगाते हो तो इसी वजह से आपका फेस अलग दिखता है, मेकअप अलग दिखता है। अब मैं इसे लूज़ पाउडर से सेट कर दूंगी। लूज़ पाउडर मैंने swiss ब्यूटी का यूज़ किया है, आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हो जो आपके पास है, आप उससे मेकअप कर सकते हो। तो मैंने swiss ब्यूटी का यूज़ किया है। अब इससे मैं पूरे फेस को सेट कर दूंगी अच्छे से, जो भी हमारा कंसीलर और क्रीम है सारा कुछ सेट हो जाएगा। गाइस मैंने अपर लिप्स किया था, इसकी वजह से उतना एरिया कुछ अलग लग रहा है, तो गेस मत करना क्योंकि पहले ही किया था जस्ट, तो इसी वजह से रेडनेस थी वहाँ पे, इसी वजह से थोड़ा अलग अलग सा दिख रहा है। और मैंने फर्स्ट टाइम ही किया है, पहले मैंने कभी नहीं किया था, तो इसकी वजह से मुझे खुद ही अलग सा बहुत अजीब सा फील हो रहा था। तो पहले जब मेकअप का वीडियो बनाती थी इसी वजह से बहुत ज़्यादा अपर लिप्स नज़र आते थे, तो मैंने सोचा आज कर लूँ, उसकी वजह से और रेडनेस आ गई। तो पाउडर सेटिंग हमने कर ली है, पूरे फेस पे कर ली है। उसके बाद हम गले पे करेंगे। गले पे बहुत ज़रूरी होती है, गले पे अगर छोड़ देंगे आप तो गला अलग-अलग दिखेगा। तो आप पूरा फेस को लेते हुए गले तक और कान तक करेंगे। और अब मैं लगा रही हूँ आई शेडो। आई शेडो मैंने हल्का सा ब्राउन कलर यूज़ किया है क्योंकि मेरी आंखें छोटी है तो मुझे बहुत कम पसंद है। आप लगा सकते हो, आप अपनी आंखों के अकॉर्डिंग जो भी आप कलर चाहो। तो मैंने हल्का सा यूज़ किया है बिल्कुल, कि मतलब हल्का सा शेड आ जाए। तो उसके बाद मैंने जो शेड पहना हुआ है कपड़े का, वैसा ही मैंने लाइनर लगाया था। अभी आप देखोगे तो आई शेडो का ही लाइनर लगाया था। गाइस मैं आंखों पे बहुत ज़्यादा मेकअप नहीं करती क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, आंखों में खुजली होने लगती है और आंसू भी बहुत देर तक निकलते हैं, इसीलिए मैं बहुत कम करती हूँ आंखों पे मेकअप। तो शिमर वगैरह भी बहुत कम ही यूज़ करती हूँ। आप यूज़ कर सकते हो अगर आपको सूट करता है, अगर आप लगाते हो तो आप लगा सकते हो, वरना स्किप कर सकते हो। आप लाइनर ब्लैक वाला लगा सकते हो और काजल वगैरह लगा लो और अच्छा लगेगा। तो आप देख सकते हो हम करने जा रहे हैं कॉन्टोर। कॉन्टोर मैंने हल्का सा यूज़ किया है फेस को शेप देने के लिए। आप चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो।
तो नॉर्मल सा आप कॉन्टोर कर लो अगर आप चाहो, नहीं तो मैंने हल्का सा यूज़ किया है, आप भी कर सकते हो और ब्लशर भी लगा सकते हो। मेरा फोरहेड चौड़ा है तो मैंने फोरहेड पे किया है, चीक्स पे भी किया है और गले पे भी हल्का सा करूँगी कि जो भी हमारे ठुड्डी है जहाँ पे मतलब तो वहाँ पे हल्का सा पतला शेप दिखे। आप देख सकते हो मैंने हल्का सा ये जो डबल चिन होती है इसको शेप देने के लिए यहाँ पे भी हमने लगाया है। अब मैं करूँगी नोज़ कॉन्टोर। नोज़ पे भी मैंने किया है क्योंकि मेरी नोज़ थोड़ा मोटी है, इसलिए मैंने हल्का सा पतला शेप दिख, दिखाने के लिए मैंने लगाया है। तो आप भी अगर नोज़ पे करना चाहते हो, आप अपने फेस के अकॉर्डिंग कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आप करना चाहते हो तो करो, वरना स्किप कर सकते हो इसको। तो मैंने कर लिया है हल्का सा और फिर मैंने ब्लश लगा लिया है। ब्लशर मैंने यूज़ किया है और जो पाउडर फॉर्म में आते हैं यही वाले यूज़ किया पैलेट से। आप लिक्विड वाला भी लगा सकते हो, आप जैसा चाहो, आप अपने अकॉर्डिंग आपके पास जो प्रोडक्ट है आप उसमें मेकअप कर सकते हो। मैंने नॉर्मल सा बताया है, मैंने कोई भी बहुत ज़्यादा महंगा प्रोडक्ट नहीं यूज़ किया है। आप नॉर्मली ले सकते हो ये सब प्रोडक्ट, अगर आपके पास नहीं है, जो आपके पास है आप उसमें कर सकते हो। तो आप दस वाली pounds में भी कर सकते हो मेकअप, अगर आपके पास ये नहीं है। ये तो नाइन्टी नाइन की आती है, अगर आप वो ले सकते हो तो आप वो ले लो, वो तो दस रुपये में मिल जाएगी। मैंने ब्लैक लाइनर नहीं लगाया है, मैंने ये इसी पैलेट से ये ग्रीन वाला शेड लगाया है लाइनर की जगह पे, लाइनर के शेप में। तो आप देख सकते हो कैसा लग रहा है। आप ऐसे लगा सकते हो, बहुत प्यारा लुक लगेगा। तो आप लाइनर नहीं लगाना चाहते हो तो आप ऐसे आई शेडो भी लगा सकते हो। आई शेडो का लुक भी बहुत अच्छा लगता है। मुझे तो ये ग्रीन कलर बहुत अच्छा लगता है। अगर आप नॉर्मल भी ऐसे ब्राइडल में भी कर रहे हो तो इस टाइप का अगर लाइनर देना चाहते हो, ग्रीन टाइप का, अगर ग्रीन ज्वेलरी पहन रखी है तो आप दे सकते हो। तो आपको ये कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अब मैं लगाने जा रही हूँ मस्कारा। मस्कारा मैंने शुगर का यूज़ किया है, आपके पास जो हो आप वो यूज़ कर सकते हो। मेरी पलकें थोड़ा छोटी हैं तो मैंने हल्का हल्का सा धीरे धीरे से लगा लिया है। आपको खुद ही दिख रहा होगा बहुत छोटी हैं, तो मैंने हल्का सा लगा लिया है। मैंने आई लैशेस नहीं यूज़ की है, मैंने नॉर्मल ही लुक रखा है। तो आप चाहो तो लगा सकते हो, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। आप अपने अकॉर्डिंग फेस पे मेकअप कर सकते हो जैसा आप चाहो। अब मैंने जेल लाइनर लिया है, इसको मैं आंखों के नीचे लगाऊंगी हल्का सा वाटर लाइन के नीचे। तो मैंने हल्का सा काजल की जगह पे इसको लगाया है। आप ऐसे लगा के ब्लेंड कर सकते हो ब्रश से। और मैंने आंखों में वाइट काजल का यूज़ किया है।
आप चाहो तो ब्लैक लगा सकते हो, वरना वाइट लगा सकते हो, जो आपकी इच्छा हो आप लगा सकते हो अपने हिसाब से। तो मैंने वाइट काजल लगाया है, इसी की वजह से मैंने ब्राउन कलर का शेड यूज़ किया है आँखों के नीचे। यही ब्राउन शेड मैंने आईब्रो पे लगाया है, आईब्रो को फिल कर लेंगे अच्छे से। आप भी लगा सकते हो, आप चाहो तो ब्लैक लगा सकते हो, आप चाहो तो ब्राउन लगा सकते हो। मुझे ब्राउन पसंद है तो मैं ब्राउन कलर ही लगाती हूँ। आपके अगर ब्राउन आईब्रो है पहले से तो आप ब्लैक का यूज़ करें, और अगर आप पाउडर फॉर्म में आपकी बहुत ज़्यादा घनी है तो आप पाउडर फॉर्म वाले यूज़ करें, जिस जो पाउडर वाले आते हैं और शेडो वो यूज़ करें। आपके आई पैलेट में ही होता है ये आईब्रो फिल करने के लिए जो शेडो होता है, उससे भी यूज़ कर सकते हो आप। अगर आप जेल चाहते हो तो जेल लाइनर ले लो, नहीं तो पेंसिल ले लो, आप जो आपके पास हो आप उससे कर सकते हो। तो मेरी आईब्रो फिल हो चुकी है। आपको इस तरह की ब्रश मिल जाएगी, आप इससे कॉम कर सकते हो। आईब्रो का शेप बहुत अच्छा दिखता है इससे, आप इसको कंघी कर सकते हो इससे, तो आईब्रो बहुत अच्छी दिखने लगती है इससे। आपके ब्रश में ये आता है, आप सत्तर अस्सी रुपये का एक ब्रश आता है पैकेट जो, उसमें भी ये आता है, तो आप ले सकते हो। तो जो भी थोड़ा बहुत रह गया है आईब्रो फिल करने में, मैंने सही कर लिया है। अब मैं लगा रही हूँ हाइलाइटर। हाइलाइटर मैंने मार्स का यूज़ किया है। आप ये हाइलाइटर लेना चाहते हो, मार्स कंपनी का है तो आप लेना चाहते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप परचेज़ कर सकते हो। तो देखिए आप, मैंने लगा लिया है, नोज़ पे भी लगाया हाइलाइटर। जो हमारी हाईलाइट एरिया है वहाँ वहाँ हम लगा लेंगे हाइलाइटर को। आप भी ऐसे लगा सकते हो, आप अगर लगाना चाहते हो, आप दिन में करो, दिन में भी हल्का हाइलाइटर लगा लो तो बहुत अच्छा लगेगा। तो देख सकते हैं कंप्लीट हो चुका है हाइलाइटर। आप शाइन देखिए इसकी कितना अच्छा है, मुझे बहुत पसंद आया ये हाइलाइटर। मैंने पहली बार परचेज़ किया था, मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर आप भी लेना चाहते हो तो लिंक आपको मिल डिस्क्रिप्शन में। मैंने हाइलाइटर हल्का सा आईब्रो के नीचे यूज़ किया है, आप देख सकते हो ब्रो बोन के नीचे। अभी ऐसे लगा सकते हो तो शेप बहुत अच्छा दिखता है आईब्रो का। मैंने हल्का हल्का सा यूज़ कर लिया है। तो अब इसके बाद हम लगाएंगे वही जो हमने आईलाइनर ऊपर लगाया है, लाइनर शेड, वही हमने नीचे भी लगाया है। हल्का हल्का सा वाटर लाइन के नीचे मैंने लगा लिया है। तो इससे जो होगी हमारी आंखें बहुत सुंदर दिखेंगी। तो मैंने हल्के हल्के से ब्रश से लगा लिया है। तो आप भी ऐसा लगा सकते हो, आपने जो ऊपर शेड लगाया वही आप नीचे लगाओ। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ लिपस्टिक। लिपस्टिक मैंने पिंक कलर की यूज़ की है। ये बहुत ज़्यादा पिंक भी नहीं है, मतलब बहुत अच्छा कलर लगता है मुझे ये। तो आप भी ऐसे लगा सकते हो। अगर आप इस सूट की लिंक चाहते हो वो भी मिल जाएगी आपको। सूट मैंने मीशो से परचेज़ किया है। अगर आप लेना चाहते हो, आपको अच्छा लग रहा है तो आप लिंक मिल जाएगी आपको। आप मुझे कमेंट करना, मैं आपको लिंक दे दूँगी।
लिपस्टिक लग चुकी है, आप देख सकते हो फाइनल रिजल्ट। और अब मैं फिक्स कर लूँगी मेकअप को। मेकअप फिक्सर से मैंने swiss beauty का मेकअप फिक्सर यूज़ किया है। अब मैंने छोटी सी बिंदी लगा ली है ब्लैक कलर की, आप चाहो तो लगा सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। अब मैंने जो भी हमारे कर्ल्स खुल चुके थे, अब मैंने कर्ल्स कर लिए हेयर को। आप भी ऐसे कर सकते हो। आप अगर ये हेयर स्टाइल बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हो, बहुत ही अच्छी लगती है। और ये मैंने जो मोती लगाए हैं, इनको मैंने आई लेसेस ग्लू से चिपकाया था। अगर आप भी ऐसे लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो, उनसे बहुत अच्छे चिपक जाते हैं। आई लेसेस ग्लू अगर आपके पास है, उससे आप इसको टक कर लो, बहुत अच्छे लगेंगे। मैंने दो तीन बार ऐसी हेयर स्टाइल बनाई है इस टाइप की। तो ये रहा फाइनल रिज़ल्ट। आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर कर दें, जितना आप शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि कैसा लगा ये फाइनल रिज़ल्ट आपको। आप देख सकते हो कितना अच्छा मेकअप लुक लग रहा है ये। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। आप ये रक्षाबंधन में कर सकते हो, आप किसी भी आप पार्टी में करिए, रक्षाबंधन में करिए, आप ड्रेस चेंज कर दो चाहे जिसमें आप मेकअप कर सकते हो, ये बहुत अच्छा लगेगा। तो ज़रूर बताइएगा कमेंट में कैसा लगा आपको। वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। Thanks for watching, bye bye, take care.